तो welcome to my channel KNOWLEDGEABLE EXPRESS. भाइयों, आज हम लोग एक विशेष वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं मुगल साम्राज्य की ओर, और आप लोग देखें काफ़ी बेहतरीन होने वाला है यह वीडियो। तो कैसे हैं भाइयों आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। और मैं अपने अनवरत भारतीय इतिहास पर जो वीडियो आप लोगों को दे रहा हूं उस सिलसिलेवार उस सिलसिला को आगे बढ़ाते हुए मैं आज आगे बढ़ रहा हूं भारतीय इतिहास में मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर की ओर। और ये मुगल साम्राज्य का के लिए एक पहला वीडियो होगा, इसलिए मैंने part-1 किया है और परीक्षा विशेषांक पर आधारित होगा, जिसमें वीडियो के बाद में मैंने प्रश्नोत्तर को भी शामिल किया है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे वीडियो को subscribe नहीं किया है, मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो अवश्य से subscribe कर लें, ताकि मैं आपके लिए जो मेहनत कर रहा हूँ, एक से एक वीडियो बना रहा हूँ, वो आप तक पहुँचता रहे और आप इसका फ़ायदा उठाते रहें। तो हम लोग देखते हैं मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर के बारे में। तो जहीरुद्दीन मोहम्मद उर्फ बाबर मुगल साम्राज्य के संस्थापक और प्रथम शासक था। इनका जन्म मध्य एशिया के वर्तमान उज्बेकिस्तान में हुआ था। यह तैमूर और चंगेज खां का वंशज था। मुंबईयान नामक पद्म शैली का जन्मदाता बाबर को ही माना जाता है। 1504 ईस्वी में काबुल तथा 1507 ईस्वी में कंधार को जीता तथा बादशाह की उपाधि धारण की। 1519 से 1526 तक भारत पर इसने पांच बार आक्रमण किया। 1526 में इन्होंने पानीपत के मैदान में दिल्ली सल्तनत के अंतिम सुल्तान इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल साम्राज्य की नींव डाली। बाबर ने 1527 ईस्वी में khanva, 1528 में चंदेरी, 1529 में धनगर जीतकर अपने राज्य को सुरक्षित किया। 1530 में इनकी मृत्यु हो गई। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसमें देखते हैं बाबर एक महत्वाकांक्षी शासक था। फरगना में अपनी स्थिति सुदृढ़ करने के बाद तैमूर की राजधानी समरकंद को जीतना चाहता था, जिस पर उसके चाचा अहमद मिर्जा का अधिकार था। उसने दो बार समरकंद पर आक्रमण किया। समरकंद को जीतने का पहला प्रयास, पहला प्रयत्न उसने चौदह सौ छियानवे ईस्वी में किया, परंतु उसमें सफलता नहीं मिली। चौदह सौ संतानवे ईस्वी में उसने समरकंद पर दूसरी बार आक्रमण किया और उसे सफलता मिली, किंतु यह विजय जो सो, जो था सो अस्थायी था, अस्थायी नहीं रह सका। 1501 ईस्वी में शैबानी खां से पराजित होकर जब बाबर इधर उधर भटक रहा था, उसी वर्ष काबुल के शासक और बाबर के चाचा उलुग बेग मिर्जा की मृत्यु हो गई। इस स्थिति का लाभ उठाकर बाबर ने 1504 ईस्वी में काबुल पर आक्रमण कर उसको अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। काबुल विजय के पश्चात बाबर के राजनीतिक जीवन में स्थिरता आई, वह वहाँ का शासक बन गया और 1507 ईस्वी में उसने बादशाह की उपाधि भी धारण की।
उसके बाद उसके युद्ध में हम अगर बात करें तो पानीपत का युद्ध ये महत्वपूर्ण रहा। नवंबर 1525 में बाबर भारत को जीतने के उद्देश्य से काबुल से चला और लाहौर तक बिना किसी बाधा के पहुँच गया। बाद में पंजाब का शासक दौलत खां लोदी उसे रोकने में असफल रहा। बाबर ने उसे बंदी बना लिया और कुछ दिन बाद पश्चात बंदी की अवस्था में ही दौलत खां की मृत्यु हो गई। अब बाबर दिल्ली की ओर अग्रसर हुआ। दिल्ली का सुल्तान इब्राहिम लोदी उसका मुकाबला करने के लिए पंजाब की ओर बढ़ा। इतिहासकारों के मतानुसार बाबर की सेना में केवल बारह हजार सैनिक थे, जबकि इब्राहिम लोदी की सेना में एक लाख सैनिक थे। 21 अप्रैल 1526 को युद्ध आरंभ हुआ। इब्राहिम लोदी की सेना ने बाबर की सेना पर आक्रमण किया। बाबर ने अपनी सेना की व्यूह रचना कुशलतापूर्वक की तथा युद्ध में तुलुगामा पद्धति का उपयोग किया। बाबर की सेना ने तीन ओर से लोदी की सेना को घेर लिया। यद्यपि अफगान बड़ी वीरता से लड़े, किंतु बाबर की चक्रव्यूह रचना, बंदूकों और तोपखानों व तुलुगामा नीति के कारण इस युद्ध में बाबर की विजय हुई और दिल्ली की का सुल्तान इब्राहिम लोदी युद्ध करते हुए मारा गया। इस प्रकार दिल्ली पर बाबर का अधिकार हो गया और भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई। हम लोग आगे बढ़ते हैं। khanva का युद्ध 16 मार्च 1527 को सिकरी से 10 मील दूर khanva नामक स्थान पर बाबर और राणा सांगा के मध्य युद्ध हुआ युद्ध हुआ। मुगलों की घुड़सवार सेना और तोपों के आक्रमण से राजपूत सेना में भगदड़ मच गई। इस युद्ध में राणा सांगा बुरी तरह से घायल हो गए और युद्ध क्षेत्र से हटना पड़ा। इस युद्ध में बाबर की विजय हुई और उसने गाजी की उपाधि धारण की। चंदेरी की युद्ध की बात करें तो चंदेरी khanva के युद्ध के पश्चात बाबर ने चंदेरी की ओर अपना ध्यान केंद्रित किया। 29 जनवरी 1528 को बाबर ने चंदेरी के किले को घेर लिया। इस युद्ध में मेदिनी राय मारा गया और बाबर की विजय हुई। बाबर ने चंदेरी का दुर्ग मालवा शासकों के वंशज अहमद शाह को सौंप दिया। घाघरा का युद्ध पानीपत के प्रथम युद्ध में पराजित होने के पश्चात भी अफगान पूरी तरह से निर्बल नहीं हुए थे। इब्राहिम लोदी का भाई महमूद लोदी अफगानों को संगठित कर बिहार में बाबर के विरुद्ध युद्ध कर, करने की तैयारी कर रहा था। तब बाबर ने उसका दमन करने का निश्चय किया और 6 मई पंद्रह को बाबर और अफगानों के मध्य के मध्य घमासान युद्ध हुआ। इस युद्ध में अफगान बुरी तरह से पराजित हुए और बाबर की विजय हुई। अनेक अफगान सरदार उनकी शरण में आ गए और महमूद लोदी बंगाल भाग गया। घाघरा का युद्ध बाबर का एक अंतिम युद्ध था और महत्वपूर्ण युद्ध था। बाबर ने भारत में सिंधु नदी से लेकर बिहार तक और हिमालय से लेकर ग्वालियर और चंदेरी तक अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया था। अंत में निरंतर युद्ध में थककर व्यस्त रहने के कारण बाबर का स्वास्थ्य गिरता गया और 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को उसकी मृत्यु हो गई।
बाबर का अंतिम संस्कार अफगानिस्तान में जाकर हुआ था। बाबर की मौत के बाद उसके बड़े बेटे हुमायूं को मुगल साम्राज्य का उत्तराधिकारी बनाया गया और उन्होंने दिल्ली की सल्तनत पर राज किया। थोड़े से प्रश्नोत्तर को मैंने शामिल करने का कोशिश किया है इसमें। वीडियो लंबा नहीं हो, बहुत बड़ा नहीं हो, इसीलिए मैंने कुछ प्रश्नोत्तर को इसमें शामिल करने का कोशिश किया है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं सिलसिलेवार तरह तरीके से एक एक बादशाह के बारे में आप लोगों के, के लिए वीडियो दूंगा और थोड़े थोड़े प्रश्नोत्तर को भी दूंगा और अंत में मुगल साम्राज्य पर कंप्लीट प्रश्नोत्तर आप लोगों के सामने पेश करूंगा। तो जो महत्वपूर्ण प्रश्न मुख्य रूप से बनते हैं इसमें बाबर का शासन काल कब से कब तक रहा, तो 1526 से 1530 ईस्वी तक रहा। पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? 21 अप्रैल 1526 में। पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किस को हराया था? इब्राहिम लोदी को हराया था। बाबर फरगना की गद्दी पर कब बैठा? 8 जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में। बाबर ने किस युद्ध के पश्चात मुगल वंश की स्थापना की थी? पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए किसने आमंत्रित किया था? तो आलम खान राणा संगा ने आमंत्रित किया था। बाबर ने किस युद्ध में तुलुकमा पद्धति का उपयोग किया था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध। बाबर ने किस युद्ध में जिहाद का नारा दिया था? khanva के युद्ध में। तुजुके बाबरी किस भाषा में लिखा गया था? तुर्क में। मेवाड़ के किस राजा को 1527 में khanva के युद्ध में बाबर ने हराया था? तो राणा संगा को। भारत का मुगल शासक बनने पर जहीरुद्दीन मोहम्मद ने क्या नाम रखा था? तो बाबर रखा था। बाबर ने अपने babarnama में किस हिंदू राज्य का उल्लेख किया है? तो मेवाड़ और विजयनगर। और अगर हम आगे देखें तो खते बाबरी को किस मुगल शासक ने लिखा था? बाबर ने। दीवान को तुर्की भाषा में किस मुगल शासक ने लिखा था? बाबर ने। गजे बाबरी की एक इकाई का प्रचलन किस मुगल शासक ने किया था? तो बाबर ने। बाबर के पिता का क्या नाम था? उमर शेख मिर्जा। बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण उन्नीस पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में किया था। भारत बाबर ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? पांच बार। बाबर की मृत्यु 26 दिसंबर 1530 को कहाँ हुई? आगरा में। babarnama का फारसी अनुवाद किसने किया? तो अबरू अबरू रहीम खान। तो इस तरह से मैंने कुछ कुछ एक प्रश्नों को आप लोगों के सामने शामिल करने का कोशिश किया है और इसके बाद मैं कंप्लीट प्रश्नोत्तर भी आप लोगों को दूंगा जो कि परीक्षा पर आधारित होगा।
तो अब है आप लोगों की बारी, वीडियो को like करें, subscribe करें, share करें, कमेंट्स करें मुझे अगर कहीं पर और भी कुछ बेहतर आपको चाहिए तो। तो like, subscribe और share ज़रूर करें। subscribe कर लें ताकि अच्छा अच्छा वीडियो आप।